यह वेल्कम बैक टू मैं चैनल इसमी शुती मिश्रा आज मैं लेकि आई हूँ एक हेर ओयल का रीव्यू और डेमो वीडियो और यह है हमारा काफी वेल नोट प्रोडेक्ट है सेशा शिरपाक विधी एएँड और यह है है और आज मैं आपको बताऊंगी कि यह हैर ऑइल कैसे वोकरता है क्या इसके बैनेफिट है कैसे इसको यूस करना चाहिए ताकि आपको मैक्सिमम बैनेफिट मिल सके और इसे और और के क्या क्या साइट एफक्टे एवरीधिज अब और वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा और पसर आने पर उसे लाइक जरूर कर दीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएक प्रेस कर कि जिस बगर मेरा बेल बिटन तो फोगी तो प्रेस तार्ट और कोई क्वेशन कोई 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 लिए या कोई नहीं होता तो आ स् इस तरीके की बॉटल में आता है इसमें कार्डबोर्ट बोक्स भी आता है जो की मुझसे मिस हो गया है तो मैं उसको शो नहीं कर पा रही हूँ और बैग पर प्रोड़क्त की पूरी डिटेल मेंशन की गई प्राइस की तो यह इसकी स्मॉलेस्ट बॉटल है और यह 90 ml की बॉटल है इसका प्राइस 115 डुपीज है और शेल्ट प्राइब इसकी 3 इल्स की है यह हमारे इंडियन ब्रांड से अगर बात करें इंक्रीडियेंट्स की गाइस त्यूंकि इसमें कोई मिनरल ओयल नहीं है कोई केमिकल नहीं है पूरे हर्बल इंक्रीडियेंट इसमें मिक्स किये गए है और बहुत लाइट है बहुत थिक कंसिस्टेंसी का नहीं है मलब कि इसको अगर आप अप्लाय करेंगे तो बाल कहीं से भी चिप चिप नहीं लगेंगे वाकि इसका जो गाइस क्लेम है यह ओर एक्सटर्नल यूसिस अली मसाज ऑनस्कैल्प तो गाइस यह एक तरीके से क्लेम करता है कि आपके स्कैल्प में डिसॉर्डर हो गया है जैसकी डैंट्रफ हो गया है यह आपके हेर रुख नहीं हो रही है एक तो यह आप उसको अपलाय कर सकते हैं इसको यूज करने का त इसको लगाएं रूट में लगाने से पार अपनी स्कैलब पे धियान देजें टीम अच्छे से मसाज करें अजो आपकी टीम्न साथ कर सके Lazum नहें उल भोभ, से आपको मसाथ कुछ पलोग उल्लच को अप कर सके अर्य के वहां श्काधन के धिरAS कि hair wash करने के बाद इसको apply करें guys मैं कभी भी नहीं कहूंगी कि आप hair wash करने के बाद यह oil use करो क्योंकि अगर आप hair wash करने के बाद oil रखते हो तो बाल बहुत sticky हो जाता है dandruff होने लगता है चिप-चिप सा बाल हो जाता तो मुझे hair wash करने के बाद personally पसंद नहीं है मैं इसलिए हमेशा hair wash करने से पहले ही use करती हूँ so guys यह थी इस product की detail कुछ questions इस product के बारे में जो आप लोग ज़्याद तर पूछते रहते हैं कि guys यह hair oil कैसे work करता है और क्या इसका benefit है तो guys मैंने इसको use किया है 1-2 year even जो मैंने इसको use करना शुरू किया तो मेरे hair काफी short थे मेरे पहले की video में आप लेख सकते हैं कि मेरे hair काफी short थे लेकिन मेरे hair में काफी length आ गई इसको use करने के बाद and guys यह कोई sponsor video नहीं है यह product मैंने अपने हे पैसों से purchase किया है and even मैं बहुत जादा hair oils के review भी नहीं करते हूँ यह product मुझे पसंद आया इस वजह से मैंने इसका review share किया है आपके hair को long करने में बहुत मदद करता है मतलब कि मैंने पहला यह oil ऐसा देखा है जिसको लगाने के बाद मेरे hair की length है काफी हद तक बढ़ी बहुत जादा hair लंबे होने लगे यह hair की लंबाई बढ़ाने में बहुत benefit करता है अगर आप इसको use करते हैं उसकी एक bottle आप use करोगे आपको feel होगा कि आपकी जो hair है वो long हो रहे हैं hair fall पे भी यह control करता है लेकि बरसात की वज़े से या फिर कुछ अंदरी problem की वज़े से बाबाने में खोकून की कमी है या इस तरीके की तो वो बात अलग है बाकी hair fall को भी control करता है यह को बहुत silky और soft बनाता है जो कि मुझे इसका बहुत अच्छा point लगा इसका side effect तो guys मुझे as such कोई नहीं लगा कि कोई इसको use करने के बाद मुझे नुकसान feel हुआ लेकिन गाइस इसकी smell बहुत हाड है मतलब काफी तेज़ टाइप को oil है हाड स्मेल वाले oil पसंद नहीं है लेकिन स्मेल काफी हाड है और लगाने के बाद आपको खुद से ही बहसूस होगी कि आपने कुछ लगा लिया है जो महक रहा है काफी जादा तो smell को छोड़ रहे हैं तो definitely आप इसको यूज कर सकते हैं गल्स बिल्कुल च्राय कर सकती जिनको बाल बढ़ाने है तो definitely आप यूज करिए इससे आपके है बहुत एक्स्टेंट तक लंबे होंगे बाकि आप अपनी डाइट को अच्छा रखिए आप अच्छा फूड प्रोटीन वाला ली पीजिए दूद पीजिए और आपके हैर जरूर बढ़ जाएंगे और इसको अप्लाय करिए हपते में एक बार ये था मेरा हॉनिट सा रीव्यू एंड टेमो सेशा हेर ओल के बारे में अगर आपको मेरा वीडियो पसंद है तो प्रीज उसे लाइक जरू कर दीजेगा शेय